UNIQUE samachar में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे अहिर अर्थात यादव जाति के इतिहास के बारे में। यादव अर्थात महाराज यदु के वंशज, जिन्हें अहिर भी कहा जाता है, थे। प्राचीन भारत के वह लोग जो पौराणिक नरेश यदु के वंशज हैं। यादव वंश प्रमुख रूप से आभीर, वर्तमान अहिर, अंधक, वृष्णि तथा सत्वक नामक समुदायों से मिलकर बना था, जो कि भगवान कृष्ण के उपासक थे। यह लोग प्राचीन भारतीय साहित्य में यदु वंश के प्रमुख अंगों के रूप में वर्णित हैं। यादव महाराज यदु के वंशज हैं और यादव नाम से जाने जाते हैं। इनका धर्म मूल रूप से हिंदू और सिख है। प्राचीन संदर्भ में इनको देखा जाए तो जयंत गडकरी के कथनानुसार पुराणों के विश्लेषण से यह निश्चित रूप से मान्य है कि अंधक, वृष्णि, सत्वत तथा आभीर अर्थात अहिर जातियों को संयुक्त रूप से यादव कहा जाता था, जो श्री कृष्ण की उपासक थी। परंतु यह भी सत्य है कि पुराणों में मिथक तथा दंतकथाओं के समावेश को नकारा नहीं जा सकता, किंतु महत्वपूर्ण यह है कि पौराणिक संरचना के तहत एक सुदृढ़ सामाजिक मूल्यों की प्रणाली प्रतिपादित की गई थी। लुकिया मिचेलुती के यादवों पर किए गए शोधानुसार यादव जाति के मूल में निहित वंशवाद के विशिष्ट सिद्धांतानुसार सभी भारतीय गोपालक जातियां उसी यदुवंश से अवतरित हैं जिसमें श्री कृष्ण गोपालक और क्षत्रिय का जन्म हुआ था। उन लोगों में यह दृढ़ विश्वास है कि वे सभी श्री कृष्ण से संबंधित हैं तथा वर्तमान की यादव जातियां उसी प्राचीन बृहद यादव सम समूह से विखंडित होकर बनी हैं। वर्तमान परिप्रेक्ष्य के अनुसार क्रिस्टोफ जफेरलोट के अनुसार यादव शब्द कई उपजातियों को आच्छादित करता है जो मूल रूप से अनेक नामों से जानी जाती हैं। हिंदी क्षेत्र पंजाब व गुजरात में, अहिर महाराष्ट्र गोवा में, गवली आंध्र व कर्नाटक में गोल्ला, तमिलनाडु में कोनर, केरल में मनियार, जिनका सामान्य पारंपरिक कार्य चरवाहे, गोपालक व दुग्ध विक्रेता का था। लुकिया मिचेलुती के विचार से यादव लगातार अपने जात स्वरूप, आचरण व कौशल को उनके वंश से जोड़कर देखते आए हैं, जिससे उनके वंश की विशिष्टता स्वतः ही व्यक्त होती है। उनके लिए जाति मात्र पदवी नहीं है, बल्कि रक्त की गुणवत्ता है और ये द्रष्टव्य नया नहीं है। अहिर जाति की वंशावली एक सैद्धांतिक क्रम के आदर्शों पर आधारित है तथा उनके पूर्वज गोपालक योद्धा श्री कृष्ण पर केंद्रित है, जो कि एक क्षत्रिय थे। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे उनके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के बारे में भी।
अहिर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से एक लड़ाकू जाति है। 1920 में ब्रिटिश शासन ने अहिरों को एक कृषक जाति के रूप में वर्गीकृत किया था, जो कि उस काल में लड़ाकू जाति का पर्याय थी, जबकि वे उससे पहले से भी सेना में भर्ती होते आ रहे थे। तब ब्रिटिश सरकार ने अहिरों की चार कंपनियाँ बनाई थी। इनमें से दो पंचानबेवीं रसेल इन्फेंट्री में थी। उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के दौरान थर्टीन कुमाऊँ रेजिमेंट की अहिर कंपनी द्वारा रेजंगला का मोर्चा पर यादव सैनिकों का पराक्रम व बलिदान भारत में आज भी याद किया जाता है और सराहनीय माना जाता है। और उनकी बहादुरी की याद में युद्ध बिंदु स्मारक को अहिर धाम नाम दिया गया। वे भारतीय सेना की Rajput regiment, Kumaon regiment, Jat regiment, Rajputana rifles, Bihar regiment, grenadiers में भी भागीदार हैं। भारतीय हथियारबंद सेना में आज तक बख्तरबंद कोरों व तोपखानों में अहिरों की एकल टुकड़ियाँ विद्यमान हैं, जिनमें उन्हें वीरता और बहादुरी के विभिन्न पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। धन्यवाद। आप बने रहिए हमारे साथ, हम फिर हाजिर होंगे इसी तरह के कुछ इतिहासों को लेकर। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।